कान बंध होना या कम सुझाई देना एक आम परिशानी है इसके बहुत सारे कारण है पर बरसाती महीने जैसे आजकल के समय में ये कुछ और कारण ज्यादा बढ़ जाते हैं इसका एक बहुत आम कारण है कान में वैक्स या मैल का बनना मैल वैसे तो किसी भी महीने में बन सकती है पर बरसाती समय में ये नमी की वज़ा से फूल जाती है जिसकी वज़ा से कान में बंध होने की फीलिंग आती है एक खास कारण जो ज्यादा बरसाती समय में हमें देखने को मिलता है वो है fungus infection या उरली का infection होना fungus हमें पता है कि ये नमी की वज़ा से बनती है इसी तरह से ये कान में जब नमी ज्यादा होती है बरसाती समय में ये कान के अंदर लग जाती है और एक तीकी दर्द और कान बंद होने की feeling देती है बरसाती समय में खांसी, जुकाम जैसी viral infection होना आम है कान, नाग, गला आपस में connected रहते हैं गले और नाग की ये viral infection अकसर कान में चले जाती है और कान को बंद करने या सुनाई कम करने में अपना योगदान देती है इसके इलावा और बहुत से कारण जो हर साल हमें trouble कर सकते हैं, परिशान कर सकते हैं जैसे की कान के परदे में कोई सो जाना, कान के परदे में सुराख बन जाना, कान से मवाद आना, कान की सुनाई वली हड़ियां गल जाना या कान की नसकी में कोई कमी आना ये सब हमें परिशान कर सकते हैं एक ENT स्पेशलिस्ट के पास चेक अप करवा के हमें पता लगता है कि ये बिमारी क्या है और उसका क्या इलाज होना चाहिए क्योंकि इन सब का लक्षन सेम ही रहता है वो है कान का बंध होना या कम सुनाई देना